कन्नौज और मैनपुरी जिले की पुलिस के बीच देर रात जमकर खूनी संघर्ष हुआ, जिसमें दो सिपाही गंभीर रूप से घायल हो गए, जबकि एक अन्य व्यक्ति को पुलिस ने पीट पीट कर अधमरा कर दिया, जिसके बाद आनन फानन में तीनों घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां एक सिपाही की हालत गंभीर बताई जा रही है। दरअसल एसओजी टीम ने चोरी के ट्रक को ले जाने के आरोप में मैनपुरी जिले के रहने वाले व्यक्ति को पकड़ा था। आरोपी ट्रक ड्राइवर के घायल भाई की माने तो उसके फोन पर सूचना दी गई थी कि उसके भाई को पुलिस ने पकड़ लिया है और डेढ़ लाख रुपए कन्नौज पुलिस लाइन में लाने को कहा गया था, जिसके बाद वो पैसे लेकर पुलिस लाइन पहुंचा तो दोनों जिलों की पुलिस कर्मियों में जमकर मारपीट होने लगी। जब उसने बचने की कोशिश की तो पुलिस कर्मियों ने उसकी भी जमकर पिटाई कर दी। आरोपी के भाई का कहना था कि दोनों जिलों की पुलिस के बीच रुपयों के लेन देन को लेकर मारपीट हुई है।
जब वो लड़ाई दंगा भई तब भीतर तो कोई बेत है तो लेके आओ बेत मारे सामने।
किससे लड़ाई झगड़ा हुआ था आप लोगों का?
वो पुलिस लाइन में।
पूरी बात बताओ कैसे लाए यहाँ पर कैसे पहुँचे?
हमारा भाई सुबह घर से निकला था, बारदाना के लिए ही कन्नौज आया था। अब गाड़ी पकड़ ली या कैसे बाइक पकड़ लो, सुबह से बैठा रहे थे यहीं। जी नहीं बता रहे थे कि हम पुलिस लाइन से बोल रहे कि हम ऐसो टीम मारे बोल रहे हम तुम्हारा भाई पकड़ा है।
हालांकि आरोपी के भाई की माने तो दोनों जिलों की पुलिस रुपए के लेन देन के लिए आपस में भिड़ी हैं। फिलहाल मामले की गंभीरता से जांच की जा रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए कन्नौज से नित्या मिश्रा की रिपोर्ट।